नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है IEX, Indian energy exchange. तो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के ऊपर सबसे बड़ी जो एक अपडेट है, ये कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट आ चुके हैं। देखिए कंपनी का जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो पिछली बार का जो रिजल्ट था हंड्रेड करोड़ के आसपास था सेल्स में, और इस बार सेल्स वो बढ़ के हो चुके हैं एक सौ पंद्रह करोड़। तो यहाँ पे जो कंपनी की एक बिजनेस स्टार्ट होने से पहले, मतलब कोई एक क्वार्टर स्टार्ट होने से पहले हमेशा एक एस्टिमेट किया जाता है कि कंपनी का कितना ग्रोथ हो रहा है। तो एस्टिमेट के हिसाब से बात करूँ तो हंड्रेड करोड़ के आसपास टोटल यहाँ पे सेल्स देखने को मिला। जो पिछली बार का जो सेल्स था वो हंड्रेड करोड़ के आसपास था और इस बार वो सेल्स बढ़ के हो चुके एक सौ पंद्रह करोड़ के आसपास। मतलब सेल्स में एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिले। अभी एक्सपेंस को कंट्रोल करने के बाद कंपनी का देखिए सत्रह से पंद्रह हो गया और उसके बाद देखिए कंपनी का नेट प्रॉफिट इकहत्तर से नवासी करोड़ बन चुके हैं। मतलब कंपनी का नेट प्रॉफिट एक अलग लेवल में ग्रोथ होता देखने को मिले। तो नेट प्रॉफिट बढ़ा है तो जिसके चलते कंपनी का ग्रोथ भी बढ़ना चाहिए। चलो कितना ग्रोथ हो रहा है वो भी देख लीजिए। देखिए रिजर्व लगातार बढ़ते चले गए और कंपनी का बोरिंग्स एकदम ना के बराबर है और कंपनी का फिक्स्ड एसेट भी लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले और कंपनी के सी डब्ल्यू I P में कंपनी के ऊपर उतना खास निवेश नहीं है, फिर भी कंपनी के ऊपर कितना प्रोजेक्ट मिला, ट्रेड जो रिसीव हुआ कंपनी के इस बार बारह करोड़ के आसपास, जो पिछले बार से सात करोड़ के आसपास था। तो कुछ पॉइंट्स कंपनी के ऊपर तो ठीक ठाक ही देखने को मिले हैं। अभी देखिए कंपनी के ऊपर जो रेशियोज है उसमें एक मजेदार बात आप देखेंगे तो कंपनी का जो डेटोस डे है, अभी डेटोस डे होता क्या है, मान के चलिए मेरा एक बिजनेस है और मैंने तीन कस्टमर को प्रोडक्ट बेचा और तीनों कस्टमर ने मुझे पैसा एक दिन में नहीं दिया, किसी ने दो दिन के बाद दिया, किसी ने पाँच दिन के बाद दिया, किसी ने दस दिन के बाद दिया। तो ये जो टोटल फिगर है, इस टोटल फिगर को मैं अगर सम करूँ और तीन से डिवाइड करूँ तो मुझे मिल जाएगा एवरेज। तो एवरेज कितने दिनों के बाद मुझे टोटल कस्टमर से पैसा वापस मिला है, तो उसी डेज को कहा जाएगा डेटोस डे। तो डेटोस डे कितने दिनों में मिला, देखिए दो हज़ार उन्नीस में डेटोस डे हो गया था छियासठ, उसके बाद फिर से कम हो गया, फिर से मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में डेटोस डे हो गया पचहत्तर, वो घट के हो चुके हैं सिक्स डेज। इसका मतलब डेटोस डे लगातार कम होता जा रहा है, मतलब पहले जितना था, पहले जितना डेटा था वो डेटा कम हुआ। तो ये ऑब्वियसली एक प्लस पॉइंट है, ये ऑब्वियसली एक मुझे मेरे हिसाब से एक प्लस पॉइंट देखने को मिला। बाकी इस कंपनी के ऊपर देखिए आरओसी आपको बेस्ट तरीके से देखने को मिलेगा। लास्ट देखिए टेन इयर्स में कभी भी आपको पचास परसेंट से नीचे आपको आरओसी देखने को नहीं मिलेगा। तो जो लोग बोल रहे थे कि इस कंपनी मोनोपोली बिजनेस खत्म हो जाएगा, कंपनी बंद हो जा, होने वाले हैं, तो उसके लिए मैं बता दूं तो आपको क्या ये सारे डेटा देखने के बाद आपको लग रहा है कि कंपनी बंद होने वाला है? तो अगर मान लेता हूँ कंपनी बंद होने वाला है, क्या इंस्टीट्यूशन, चलो एक बार मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, क्या इंस्टीट्यूशन जो म्यूचुअल फंड इस कंपनी के ऊपर लगातार बाय करते चले जा रहे हैं, मतलब इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर माल बेचने के लिए तैयार ही नहीं है। चलो एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि देखिए एफ एस और डी एस क्या कर रहे हैं। देखिए एफ एस जो है वो लगातार बाइंग तो कर रहे थे, उसके बाद कुछ क्वांटिटी सेल ऑफ किए, मगर उसका फायदा कौन उठाया, डी एस उठाया। तो इसका मतलब इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहा है। मान लेता हूँ इस कंपनी के ऊपर प्रोमोटर से ज़्यादा होल्डिंग नहीं है, एफ एस डी एस के पास भी उतना होल्डिंग नहीं है, सबसे ज़्यादा होल्डिंग पब्लिक के पास है करीबन सिक्सटी परसेंट। फिर भी इंस्टीट्यूशन कंटिन्यूसली इस कंपनी के ऊपर, तो यहाँ पे आ, जो इन्वेस्टर है वो अच्छा खासा यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके रखे हैं। बाकी आप देखेंगे तो कंपनीज के ऊपर जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना है वो एक शानदार तरीके से एक ट्रेड बना था, एक रेंज ट्रेड बना था। उस रेंज ट्रेड के बनने के बाद यहाँ पे एंट्री होना हुआ था और यहाँ पे टारगेट हुआ था। जब एंट्री हुआ उसके बाद मैंने आपको वीडियो बना के भी शेयर किया और बीच में भी अराउंड सेवन टू एट वीडियोस में आपके साथ शेयर किया, क्योंकि मैं कोई भी एंट्री बनता है जो जिस लेवल में मैं खुद एंट्री लेता हूँ उस एंट्री जब तक टारगेट ना हो और जब तक कुछ बड़ा सिचुएशन ना बने तब तक मैं इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू वीडियो इसलिए बनाता रहता हूँ क्योंकि आपको भी आ, समझ में नहीं, मतलब सम, समझाने में आसान हो कि जब भी कोई कंपनी के ऊपर ट्रेड आप खुद लेंगे तो आपके उस कंपनी के ऊपर भरोसा होना चाहिए, क्योंकि सारे पैरामीटर्स अगर सही हो तो वो टेक्निकली चार्ट पैटर्न आपको बहुत डराएंगे, बहुत धमकाएंगे, मतलब इस तरीके से करेक्शन करेगा तो आप डर डर के माल बेच देंगे। ऐसे बिल्कुल नहीं करना। आपको अगर भरोसा है तो उसके ऊपर होल्ड करना है, वो आज नहीं तो कल आपको टारगेट जरूर देने वाले हैं। तो फिलहाल के लिए कोई सिचुएशन ऐसे नहीं बना, फिलहाल के लिए एक कप तो बना है, मगर यहाँ पे एक हैंडल बटन भी चाहिए, तो कप विद हैंडल बटन बनने के बाद मैं कुछ ट्रेड लेने वाला हूँ, तो उससे पहले कोई ट्रेड मैं फिर से यहाँ पे नहीं लेने वाला हूँ। तो प्लीज इसके ऊपर इंतजार करिए, जब कोई मौका मिलेगा तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है आरती इंडस्ट्रीज लिमिटेड। देखिए आरती इंडस्ट्रीज जो आरती ग्रुप की एक कंपनी है, तो इस कंपनी के टोटली जो बिजनेस है वो केमिकल्स के ऊपर है। चलो मैं एक बार आपको दिखाई देता हूँ। अगर मैं इस कंपनी के मार्केट शेयर के बारे में बात करूँ तो आप देखेंगे तो 25% जो है इसका बेंजीन डेरिवेटिव्स प्रोडक्ट के ऊपर 25% इसका मार्केट कैप, मार्केट कैप है, और वो भी ग्लोबली मार्केट में, सिर्फ इंडिया में नहीं, ऑल ओवर ग्लोबली मार्केट में एक अच्छा खासा मार्केट शेयर लेकर रखे है। और उसके साथ साथ कंपनी की जो रेवेन्यू आ रहा है वो कहाँ से आ रहा है, इंडिया में 52% का रेवेन्यू आ रहा है, और बाकी देखिए चाइना में 6%, यूरोप में 11%, नॉर्थ अमेरिका में 13% और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में 15%। और कंपनी की आज हालत खराब क्यों है, कंपनी 86% बिजनेस जो कर रहा है वो स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर, मतलब कंपनी की जो बिजनेस चल रहा है वो स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर 83 से भी ज़्यादा परसेंटेज केमिकल्स के ऊपर डिपेंडेंट है, बाकी फार्मास्यूटिकल के ऊपर है वो भी 16% के आसपास। इसका मतलब अच्छा खासा एक निवेश वो स्पेशलिटी केमिकल्स के ऊपर करके रखे हैं। और बाकी इस कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड जिस तरीके से इस कंपनी के ऊपर देखते हैं आप देखेंगे तो म्यूचुअल फंड ने लास्ट सितंबर मंथ में अच्छा खासा होल्डिंग को इंक्रीज किया और दिसंबर मंथ में कुछ क्वांटिटीज बेचा। तो इंस्टीट्यूशन कंटिन्यू कर रहा है, चाहे एफ एस हो चाहे डी एस हो, वो सेम टू सेम पाँच से दस परसेंट के आसपास होल्डिंग को कंटिन्यू कर रहा है। और रही बात इस कंपनी के चार्ट पैटर्न्स का, तो एक शानदार तरीके से पैटर्न्स बना था, एक शोल्डर, उसके बाद हेड कम शोल्डर बना था। फाइनली यहाँ पे क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद वो धीरे धीरे करके टारगेट अचीव हुआ। तो टारगेट अचीव होने के बाद देखिए अभी एक्चुअली देखा जाए तो कंपनी के टारगेट थोड़ा सा नज़दीक था, तो मैंने प्रॉफिट बुकिंग ऑलमोस्ट कर, कर चुके थे, क्योंकि मैं पहले ही बोल चुका हूँ अगर टारगेट के नज़दीक में कोई भी स्ट्रांगली, कोई भी स्ट्रांगली अगर कुछ इस तरीके से रेजिस्टेंस दिखे तो वो रेजिस्टेंस के आसपास ही प्रॉफिट बुक में कर लेता हूँ, क्योंकि वहाँ से ही एक बिग फॉल देखने को मिल जाता है। आप ध्यान से देखिएगा यहाँ पे क्या हुआ, इस लेवल को जब भी टच किए उसके बाद रिवर्स किया। हाँ मान लेता हूँ यहाँ से वो रिवर्स करके ऊपर जाएंगे, मगर छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं मिला तो क्या बात हुआ, मैं पहले ही मेरा फंड तो क्लियर हो जाए हो गया, एक दो एक दो तीन परसेंट के आसपास मुझे प्रॉफिट नहीं मिला, तो बाकी तो मुझे एटलीस्ट देखा जाए तो ट्वेंटी, ट्वेंटी परसेंट के आसपास प्रॉफिट मुझे मिल चुके हैं। तो इस तरीके से एंट्री जब भी मिलेगा तो आप इस सारे चीज़ों को इस तरीके से आप कैलकुलेशन करके काम करना। बाकी देखिए इस कंपनी के ऊपर ट्रेड मैंने क्यों लिया वो भी मैं आपको बताता हूँ। कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट में आप देखेंगे तो सेल्स इस बार भी अच्छा खासा ग्रोथ हुआ और एक्सपेंस को कंपनी मेंटेन करने के बाद प्रॉफिट भी इस बार अच्छा खासा मेंटेन हुआ, जो क्वार्टर को बीट कर, कर पाए। हाँ ईयर ऑफ ईयर बेसिस को बीट नहीं कर पाया, मगर क्वार्टर क्वार्टर बेसिस को कंपनी अच्छी तरीके से बीट कर पाए। बाकी इस कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर से लेकर एफ एस डी एस पब्लिक, हर किसी के पास इन्वेस्टमेंट है, वो तो मैं पहले ही बोल चुका हूँ। तो चलो अभी देख लेते हैं नेक्स्ट जो कंपनी है वो कौन सा है, वो है कैंपस, सॉरी कैम्स जो है वो नेक्स्ट कंपनी है, कंप्यूटर एज मैनेजमेंट सर्विसेज, जिसका काम है actually mutual fund transfer agency करना। मतलब actually company mutual fund transfer agency है। कोई भी अगर हम म्यूचुअल फंड करना चाहते हैं तो म्यूचुअल फंड करना चाहते हैं तो उसके लिए जो एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रांसफर किया जाता है उसको म्यूचुअल फंड ट्रांसफर एजेंसी कहा जाता है। मान के चलिए आप म्यूचुअल फंड बाय करते हैं उसके बाद सेल कर रहे हैं, तो ये जो ये जो ट्रांजेक्शन है इस ट्रांजेक्शन को कंप्लीट करने के लिए कैम्स ही हेल्प करते हैं। तो कैम्स का एक मोनोपोली बिजनेस है, उस मोनोपोली बिजनेस होने के कारण कंपनी में हमेशा एक ग्रोथेबल सिचुएशन देखने को मिलता है। जैसे इस कंपनी के ऊपर मैं कुछ पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जैसे आप देखेंगे इस कंपनी के जो ग्रोथ है वो किस हद तक कंपनी पॉजिटिव रखा है। जैसे R O E and R O C दोनों ही आपको थर्टी परसेंट के ऊपर, फोर्टी परसेंट के ऊपर ग्रोथ देखने को मिलेगा। तो दोनों ही आपको इतना शानदार दिखा, साथ ही साथ डेप्ट जीरो है और इनकम भी थर्टी परसेंट के ऊपर एवरेजली आपको नेट प्रॉफिट हर साल में देखने को मिला। तो एक बेस्ट पॉजिटिव पॉइंट है मेरे हिसाब से। बाकी कंपनी का मार्केट शेयर के बारे में बात करूँ, देखिए म्यूचुअल फंड जो रजिस्टर्ड जो मार्केट है, मतलब म्यूचुअल फंड का जो ट्रांसफर एजेंसी है, 69% मार्केट शेयर सिर्फ यही कंपनी के पास है। तो कंपनी अकेला खुद इस कंपनी के ऊपर कितना शानदार तरीके से काम कर रहा है आप देख सकते हैं। उसके साथ साथ आप ये भी देखेंगे तो कंपनीज के ऊपर जो टोटली बिजनेस है वो आरटीए, जो एक्चुअली जो mutual, mutual fund transfer agency के जो प्रोजेक्ट है, आरटीए जो सर्विसेज है उसके ऊपर 92% एंड सॉफ्टवेयर के ऊपर कंपनी 8% काम कर रहा है। तो डेटा प्रोसेसिंग के ऊपर कंपनी 81% के आसपास बिजनेस कर रहा है और रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। और कस्टमर सर्विसेज के ऊपर, कस्टमर केयर सर्विसेज के ऊपर 7%, साथ ही साथ, अ, जो मिसलिनियस सर्विसेज है उसके ऊपर 6% और उसके बाद जो रिक-, अ, जो रिकवरेबल जो प्रोडक्ट है उसके ऊपर 4.5% के आसपास कंपनी का बिजनेस चल रहा है। तो इस बार भी कंपनी जो रिजल्ट पब्लिश किया वो पिछले सालों के तुलना से अच्छा हुआ, पिछले क्वार्टर्स के तुलना से भी सेल्स अच्छा खासा देखने को मिले, मतलब ईयर और क्वार्टर दोनों में ही कंपनी का ग्रोथ देखने को मिले। और प्रॉफिट मार्जिन जो है 71 करोड़ से 86 करोड़ बना और पिछले सालों से इस बार कंपनी का प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छा खासा देखने को मिले। तो एज ए इन्वेस्टर इसीलिए इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहे हैं। और सबसे मजेदार बात क्या है आप जानते हैं कि प्रमोटर ने इस बार माल बेच दिया और उसका फायदा डायरेक्टली एफ I S और डी एस ने उठा लिया। बाकी पब्लिक ने छोटा मोटा क्वांटिटी ऐड किया, बाकी सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया एफ एस ने 38% से 47, मतलब ऑलमोस्ट 10% के आसपास खुद के होल्डिंग को बढ़ा चुके हैं। तो इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर इतना होल्डिंग क्यों कर रहा है, आपको ये बात तो समझना पड़ेगा। इंस्टीट्यूशन इसीलिए होल्डिंग कर रहा है क्योंकि इस कंपनी में अपकमिंग टाइम्स में फ्यूचर में ग्रोथ होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। क्योंकि आज इंडिया में जिस तरीके से लोग मार्केट में निवेश कर रहे हैं, जिस तरीके लोग म्यूचुअल फंड कर रहे हैं, तो वो अपकमिंग टाइम्स में और भी कई गुना बढ़ने का चांसेस है। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर आप फोकस रखिए। और साथ ही साथ इस कंपनी के टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स पे मैंने एक ट्रेड ले चुका हूँ, स्कफ विद हैंड पैटर्न्स बना था और फाइनली ब्रेकआउट होने के बाद देखिए यहाँ पे एक रिटेस्ट भी किया और उसके बाद धीरे धीरे करके ऊपर जा रहा है। और मेरा जो टारगेट है वो 3300 के आसपास के टारगेट है, जो मैं टारगेट मुझे मिलने का चांसेस है 24% के आसपास। तो टारगेट मिलने से पहले यहाँ पे एक लेवल बन चुके हैं, इस लेवल को कंपनी को ब्रेकआउट करना पड़ेगा क्योंकि प्रीवियस रेंज है, इस रेंज को अगर ब्रेकआउट करे तभी इस लेवल तक टारगेट को वो अचीव कर पाएंगे। बाकी आप कैम्स के ऊपर किस तरीके से काम करते हैं, अगर होल्डिंग कर रहे हैं तो कौन सा लेवल में आपका निवेश है, जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। और कौन सा कंपनी के ऊपर आप वीडियो देखना चाहते हैं वो भी मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है हिल लिमिटेड, जो कंपनी एक अच्छा खासा वोलेटिलिटी के हिसाब से रिटर्न जनरेट करके दिया। अच्छा खासा रिटर्न जनरेट करने यहाँ पे करने के बाद कंपनी के ऊपर जो एक्स्ट्रा बेनिफिट है वो कंपनी यहाँ पे दे चुके हैं। 14 तारीख को कंपनी 15 रुपीज़ करके DIVIDEND देने वाला है। तो जो लोग DIVIDEND के शौकीन हैं, DIVIDEND पाना चाहते हैं, तो इस कंपनी के ऊपर रिसर्च करिए, उसके बाद काम करिए। तो जितने सारे कंपनीज आपके साथ मैं डिस्कशन किया हूँ वो मेरे खुद के ट्रेड है, मेरा खुद का ओपिनियन है। आप प्लीज़ डायरेक्टली किसी कंपनी के ऊपर काम मत करना, क्योंकि मेरे तरफ से कोई भी बाई एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ। काम करना है तो आप सारी चीज़ों को समझ कर सोच कर काम करिए। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।